Hello everyone, welcome back to my channel. My channel name is Indian real life real home और मैं प्रीति आप सभी का अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स आप सभी को मालूम है कि हम अभी Gauri Ganpati special वीडियोस में आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो एक सीरीज़ ही मैं अभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो Gauri Ganpati विशेष जो स्पेशल हम सीरीज़ बना रहे, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, उसमें मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही अच्छी अच्छी अलग-अलग डिज़ाइन वाली गुजिया जो बहुत ही बढ़िया दिखती है, बहुत ही सुंदर दिखती है और साथ ही साथ हमें इसके टेस्ट में भी कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। वो जैसे कि हम नॉर्मल गुजिया बनाते हैं उसी के टेस्ट की ये गुजिया भी बनती है और बहुत ही आसानी से ये गुजिया बन जाती है। इसे कोई भी बना सकता है, बहुत ही आसान है ये गुजिया बनाना। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं ये डिज़ाइनर गुजिया किस तरह से बनाते हैं इसका वीडियो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल ले लिया है, उसमें एक कटोरी भर के मैंने मैदा डाल दिया है और हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मैंने नमक डाल दिया है और दो से तीन टेबलस्पून मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया है। और हम हमें मैदा, ऑयल और नमक इसे अच्छे से एक सा कर लेना है। एक सा करके हमें इसे इस तरह से हमें ये इसकी जो लड्डू बना लेना है। अगर इसका इस तरह से लड्डू बनता है तो इसमें हमें बस दो से तीन टेबलस्पून ही ऑयल चाहिए। अगर इस तरह से लड्डू नहीं बनता है, ये जो मैदा है ये ज़रा सा थोड़ा सा हमें ड्राई लगता है तो हमें इसमें थोड़ा सा और ऑयल डालना है और इसे इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें अच्छे से गूँथ लेना है। थोड़ा सा सख्त ही हमें ये आटा गूँथना है और उसके बाद हम इसमें से ये, ये जो आटा है इसमें से तीन लोइयाँ निकाल लेंगे और तीनों में से दो लोइयाँ जो है उसमें हम एक रेड कलर का फूड कलर डाल देंगे और एक ऑरेंज कलर का फूड डालकर इसे इस तरह से एक सा कर लेंगे। ये कलरफुल हमने दो ये एक हमने आटा बना लिया है। उसके बाद हम गुजिया का अंदर का स्टफिंग बना लेंगे। तो स्टफिंग के लिए नॉर्मली हमें ड्राई फ्रूट्स और सूखा नारियल एक, एक सा कर लेना है और उसमें चीनी डालकर इसे बना लेना है। उसके बाद फिर हम एक चम्मच मैदा लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका थोड़ा सा थिक ऐसा बैटर बना लेंगे, जिससे कि हमें गुजिया जो है वो उसे अच्छे से बंद करने के लिए उसके जो छोड़ होते हैं उसके लिए ये हमें चाहिए होगा। तो इस तरह से हम ये बैटर बना लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। और हमें ये ढक्कन चाहिए जिससे कि हमारे सभी गुजिया जो है एक सार एक जैसे ही एक सार बिल्कुल एक ही आकार के हमारे गुजिया बनेंगे। अब हम क्या करेंगे, अब हमने जो वाइट वाला बड़ा वाला आटा निकाल के रखा था, वो आटा जो है हम वो लेंगे और इसकी इस तरह से ये रोटी बेल लेंगे। थोड़ी सी हमें, थोड़ी सी ही बस हमें इसे मोटी रखनी है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा पतली भी नहीं करनी है और ज़्यादा मोटी भी नहीं करनी है। और उसे इस तरह से हमने जो ढक्कन लिया था उसके हेल्प से इस तरह से इसके ये गोल शेप की रोटियाँ निकाल लेनी है, छोटी सी पूरियाँ। और वो पूरियाँ हमें ये जो हमने छन्नी ली है, इसी, इस छन्नी पे इस तरह से दबा लेना है। और इसकी जो डिज़ाइन जो है ना छन्नी की, उसे हमें ये जो पूरियाँ बना ली है इस पर निकाल लेनी है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही बढ़िया ये लगती है और इसे हमें इसी तरह से हमें पूरी जो पूरियाँ हमने बना ली है उस पर हम ये डिज़ाइन बना लेंगे। उसके बाद हम इस तरह से ये पूरी जो है हाथ में लेंगे और इसमें हम स्टफिंग भर देंगे और इसके छोड़ जो है इस तरह से दबाकर बंद कर लेंगे। जिससे, जिस तरह से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, बिल्कुल उसी तरह से हमें ये करना है। इसके छोड़ बिल्कुल अच्छे से हमें बंद करना है, वरना ये हम जब डीप फ्राई करते हैं तब ये छोड़ निकल जाते हैं। तो इसे हमें अच्छे से दबाकर ये छोड़ बंद कर लेने हैं और उसके बाद इसे हमें इस तरह से मरोड़ते हुए इसमें ये डिज़ाइन निकाल लेनी है। जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, बिल्कुल उसी तरह से हमें ये डिज़ाइन निकाल लेनी है मरोड़ते हुए। और ये देखिए मैंने ये डिज़ाइन पूरी कर ली है। इसी तरह से मैंने ये पाँच से छः गुजिया भी बना लिए हैं। अब हम ये गुजिया जो है इसके ऊपर जो हमें फूल बनाने हैं वो बना लेंगे। तो इसके लिए मैंने वाइट आटे की थोड़ी सी छोटी सी एक लोई ले ली है। इसे इस तरह से हाथ, हाथों की हेल्प से हमें दबाकर थोड़े सा गोल गोल कर लेना है और उसके बाद हमें चक्कू की हेल्प से इसे इस तरह से कट दे देने हैं। ज़्यादा अंदर तक हमें ये कट देने नहीं है, बस थोड़े थोड़े ही कट देने हैं। और हमें जितने चाहिए उतने हम चार, पाँच, छः, सात, आठ इतने कट हम इसे दे देंगे। और ये देखिए इस तरह से हमें ये उठा लेना है। और ये जो दोनों जो कट दिए हमने उसके दोनों छोर जो है उन्हें इस तरह से बीचों बीच लाकर इसे इस तरह से दबा देना है। और ये देखिए ये हमारा फूल बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी हो गया। इसी तरह से हमें कलरफुल भी फूल बना लेने हैं। तो ये फूल जो है ये हम एक गुजिया ले लेंगे और उस पर ये स्टिक कर देंगे। तो स्टिक करने के लिए हम यहाँ पे ये आटा जो है हमने थोड़ा सा पतला कर लिया था, उसे थोड़ा सा गुजिया पे भी लगा देंगे और फूल की, फूल के बैक साइड पे भी लगा देंगे और उसे इस तरह से चिपका देंगे। उसके बाद ये फूल जो है बिल्कुल भी बिल्कुल भी हम जब गुजिया फ्राई करने वाले हैं तो उस वक्त निकलना नहीं चाहिए। इसके लिए हम इस पर ये जो लौंग है ये इस तरह से लगा देंगे। और ये देखिए इसे लगाने से इसका लुक भी बहुत ही अच्छा आता है और ये गुजिया जो है इसके ऊपर ये फूल भी बहुत ही अच्छे से स्टिक हो जाता है। इसी तरह से मैं ये कलरफुल भी फूल बना लूँगी। सेम प्रोसेस से हमें ये फूल भी बना लेना है और उसे मैदा की हेल्प से पहले स्टिक कर लेना है और उसके बाद हम आ, जो लौंग है उसके हेल्प से इसे अच्छे से बहुत ही अच्छे से पैक कर लेंगे गुजिया के ऊपर। तो जिस तरह से मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल उसी तरह से हमें ये ये जो प्रोसेस है ये फॉलो करनी है और इसी तरह से हमें ये सारे फूल बना लेने हैं। यहाँ पे हमें हमारी क्रिएटिविटी दिखाने हैं। हमें जिस तरह से भी हमें ये गुजिया के ऊपर डिज़ाइन बनानी है उस तरह से हमें ये डिज़ाइन बना लेनी है। आ, आपको मैंने बता दिया है कि आपको ये फूल किस तरह से बनाने हैं, उसी तरह से आप बनाए, छोटे बड़े किसी भी साइज़ के आप ये फूल बनाए और इस तरह से आप ये जो लौंग है इसके हेल्प से इसे इस तरह से स्टिक कर दे और ये गुजिया बना ले। तो मैंने यहाँ पे अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से इस तरह से ये गुजिया इतनी सारी गुजिया बना ली है। अब हम इन्हें डीप फ्राई कर लेंगे। तो डीप फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है। जैसा ही हमारा ऑयल गरम हो जाएगा, हम जिस करची से ये गुजिया भुनने वाले हैं उस करची को ऑयल में अच्छे से डिप कर लेंगे और उसके ऊपर हम इस तरह से गुजिया रखेंगे और इस तरह से हम इसमें ये डिप करने के लिए डाल देंगे, जिससे क्या होगा, ये ऐसी बिल्कुल सीधी ही ये गुजिया भुनी जाएगी और इस तरह से इसके ऊपर से हमें ऑयल डालते हुए ये गुजिया अच्छे से भून लेनी है। और ये देखिए अब हमारे ये बहुत ही कलरफुल डिलीशियस ऐसे गुजिया बनकर रेडी हो गए हैं। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और अब आपको ये वीडियो पसंद आता है तो मुझे ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपकी गुजिया किस तरह से बने और आपको ये गुजिया की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।